Hello this is Diljit welcome all of you to Friends Computer Bhadson. ये Excel की सेकंड वीडियो है। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी पहले आप वो देख सकते हो, इसके बाद भी देख सकते हो। तो हम Excel स्टार्ट करते हैं। Excel स्टार्ट करने के लिए मैंने कीबोर्ड से विंडो की प्रेस करके साथ में आर की प्रेस कर दी और यहाँ पे लिख दिया Excel, E X C E L, Excel लिख के एंटर प्रेस कर दिया तो ये मेरा Excel ओपन हो गया। कुछ चीज़ें मैंने पहले फर्स्ट वीडियो में बताई हैं आपको, अब हम नेक्स्ट आगे देखते हैं। देखो यहाँ पे मैंने वन प्रेस किया और एंटर की प्रेस की और यहाँ पे टू प्रेस कर दिया, फिर एंटर की प्रेस कर दी। इन दोनों को मैंने सेलेक्ट करना है। देखो मैंने ये ये जो कर्सर है इस, इस समय वाइट प्लस का निशान है, ये सिलेक्शन के लिए यूज़ होता है ऐसे। तो इन दोनों को मैंने सेलेक्ट कर लिया। आप माउस से भी सिलेक्ट कर सकते हो और कैसे सिलेक्ट कर सकते हो इन दोनों को, कीबोर्ड से। कीबोर्ड से मैंने शिफ्ट की प्रेस की और नीचे की जो डाउन एरो की है उसको प्रेस कर दिया, ये दोनों सेलेक्ट हो गए। मैं चाहता हूँ यहाँ पे काउंटिंग लिखना। देखो ये वन है और यहाँ पे टू है। जब मैं यहाँ पे ऐसे ड्रैग करूँगा तो ये one two three four five अपने आप लिखा आ जाएगा। <clears throat> जो इन दोनों में डिफरेंस है, फ़र्क है जो इन दोनों में, वही आगे कंटिन्यू होएगा। कैसे? अभी तक देखो, अभी देखो ये प्लस का निशान है। जब मैं इस प्लस प्लस के निशान को यहाँ पे लेके जा रहा हूँ तो चारों तरफ एरो का निशान आ गया। इससे क्या होता है, इससे मूव होती है वैल्यू, यहाँ से पकड़ के कहीं लेके जाने तो मूव हो जाएगी। बट मैंने मूव नहीं करनी, मैंने क्या करना है, मैंने काउंटिंग लिखनी है, अपने आप आ जाए। तो यहाँ की बजाय मैं ये जो ब्लैक कलर की डब्बी सी है यहाँ पे लेके जाऊँगा। अब देखो मेरा जो प्लस का निशान है ये ब्लैक कलर का हो गया। अब मैं इसको प्लस क्लिक करके नीचे की तरफ ड्रैग कर रहा हूँ, अपने आप देखो काउंटिंग लिखी जा रही है। जो ये काउंटिंग है, गिनती है, ये अपने आप आ गई। ये ज़रूरी नहीं नीचे की तरफ लिखनी है, इस तरफ भी लिख सकता हूँ। यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू लिख दिया मैंने। फिर इन दोनों को सिलेक्ट कर लिया, ऐसे ऐसे सिलेक्ट कर लिया, शिफ्ट की से भी कर सकता था। अब यहाँ पे जो ब्लैक कलर का ये डब्बी सी है, यहाँ पे जब मैं लेके गया तो मेरा कर्सर का जो निशान है वो ब्लैक कलर का हो गया, प्लस का निशान जो है ब्लैक कलर का हो गया। अब इसको क्लिक करके मैंने प्रेस करके रखा, छोड़ा नहीं है, और ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ। देखो अपने आप ये काउंटिंग लिखी आ गई। इससे क्या है, मैं टेबल भी लिख सकता हूँ। ये टू है, यहाँ पे मैंने फोर लिख दिया, एंटर की प्रेस कर दी, इन दोनों को मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब मैं देखो ड्रैग कर रहा हूँ, ये अपने आप जो इन दोनों में डिफरेंस है, यहाँ पे टू है, टू टू में टू प्लस करेंगे फोर आ गया, फोर में टू प्लस करेंगे सिक्स आ जाएगा। तो ये अपने आप देखो सिक्स एट टू का टेबल आ गया, जहाँ तक मर्जी ले जाओ आप इसको।
अब यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे मैं सिक्स सिक्स लिख देता हूँ, एंटर की प्रेस कर दी, इन दोनों को सिलेक्ट कर लिया। ज़रूरी नहीं आपने ड्रैग करना है, जहाँ तक लेफ़्ट ये फिल हुए हुए हैं, मैं चाहता हूँ ये भी वहाँ तक करने हैं, तो आप यहाँ पे डबल क्लिक भी कर सकते हो। ये देखो मैंने डबल क्लिक किया, अपने आप जहाँ तक लेफ़्ट फिल था वहाँ तक ये भी फिल हो गया। तो ऐसे भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं आपने टेबल ही लिखना है, यहाँ पे कुछ कोई भी वैल्यू लिख दो, मैंने थ्री लिख दिया और यहाँ पे फाइव लिख दिया, इन दोनों में टू का डिफरेंस है, तो टू का डिफरेंस लेके ये अपने आप आगे लिखता जाएगा। जैसे अभी थ्री में टू प्लस करें फाइव, फाइव में टू प्लस करेंगे सेवन, ऐसी फिर नाइन, इलेवन, ये देखो टू का डिफरेंस आ गया। और इसमें हम संडे मंडे भी लिख सकते हैं। ये देखो मैंने S U N D A Y Sunday लिखा, मंडे लिखने की ज़रूरत नहीं है, ओनली संडे लिख के भी आप इसको ड्रैग करोगे अपने आप आ जाएगा। बाकी जिस तरफ मर्जी इसको ड्रैग कर लो, राइट साइड भी कर सकते हो, लेफ्ट इनमें से पकड़ के यहाँ से लेफ्ट साइड भी कर सकते हो और यहाँ से ऊपर की तरफ भी कर सकते हो, जिस तरफ मर्जी कर लो। और ये शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं है पूरा लिखना है। आपने S U N only Sunday short form में लिखो, अब भी ड्रैग कर सकते हो सेम जैसे पहले किया था। ये देखो, और जनवरी फरवरी भी लिख सकते हो, J A N U A R Y January लिखा मैंने। अब इसको देखो मैं ड्रैग कर रहा हूँ, ये भी सेम वैसे ही हो गया। जिस तरफ मर्जी कर लो इसको, राइट साइड कर लो, ऊपर की तरफ कर लो, जिस तरफ मर्जी कर लो। इसको भी शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं, ओनली जे ए एन लिखो और इसको ड्रैग कर लो। और चीज़ बताता हूँ, आप जैसे ये जनवरी फरवरी लिखा हुआ है, मतलब अपने आप आ गया लिखा हुआ, जी आप अपने दोस्तों के नाम, किसी के भी नाम भी कर सकते हो, बट उसके लिए एंट्री करनी पड़ती है। एंट्री कहाँ करनी पड़ती है मैं थोड़ा बता ही देता हूँ आपको। ये ऑफिस बटन है, यहाँ पे क्लिक करो, ये एक्सेल ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करो। उसके बाद ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एडिट कस्टम लिस्ट, ये कहाँ पे होती है, ये पॉपुलर में होती है। एडिट कस्टम लिस्ट, इस पे क्लिक करो। ये देखो ये एंट्री सब पहले की की हुई है। बाय डिफ़ॉल्ट संडे मंडे भी होता है, जनवरी फरवरी भी होता है। ये मैंने कुछ एंट्री की हुई है, कुछ बच्चों के नाम लिखे हुए हैं। आप आप खुद भी एंट्री कर सकते हो। खुद कैसे कर सकते हो, न्यू लिस्ट लिखो और यहाँ पे नाम लिख दो जिस जिसका आपको चाहिए। जैसे मैंने लिख दिया Amrik comma Rakesh comma Gurdeep comma Vicky comma Daljit, ऐसे आप किसी का भी नाम लिख दो। उसके बाद ऐड कर दो, ये देखो ये नई एंट्री होगी। अब इनमें से किसी का भी नाम अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा और उसको फिर ड्रैग करूंगा, ये बाकी नाम अपने आप आ जाएंगे। मैंने ओके कर दिया, यहाँ पे भी फिर दोबारा ओके कर दिया। अब यहाँ पे किसी का भी जो लिस्ट मैंने अभी टाइप किया उनमें से किसी का भी नाम लिख देता हूँ। मैं यहाँ पे दलजीत लिख दिया, एंटर की प्रेस की। अब इसको अगर मैं ड्रैग करूँगा तो बाकी नाम अपने आप आ जाएंगे और रिपीट होते जाएंगे जब तक मैं और आगे लेके जाऊँगा अगर इसको। ठीक है जी।
अब हम सीखते हैं इसमें डाटा कैसे एंटर एंटर करते हैं, या सम वगैरह कैसे करते हैं। मैंने इसको सभी को सिलेक्ट करके डिलीट की प्रेस कर दी। मैंने सिंपल इसको सिलेक्ट करके डिलीट की प्रेस कर दी और आप यहाँ से भी इसको रेज कर सकते हो। यहाँ पे क्लियर ऑल करके भी कर सकते थे, ठीक है? सिलेक्ट करना, सिंपल ऐसे सिलेक्ट किया और डिलीट यहाँ से रेज भी कर सकते हो और डिलीट की भी प्रेस कर सकते हो कीबोर्ड से। अब मैं आपको थोड़ी सी एंट्री करके बताता हूँ कैसे इसमें डाटा एंटर करते हैं और सम कैसे करते हैं। ये देखो मैंने यहाँ पे लिखा नेम, यहाँ पे मैंने लिख दिया सब्जेक्ट वन। किसी के भी नाम के पीछे अगर आप वन टू थ्री लिखोगे और उसको बाद में ड्रैग करोगे तो अपने आप वो इंक्रीज होता जाएगा ऐसे। Subject one two three four five अपने आप आ गया। और यहाँ पे मैंने नाम लिख दिया किसी का भी, विक्की, तो ड्रैग करूँगा अपने आप बाकी नाम आ जाएँगे। ये देखो मैंने ड्रैग किया तो बाकी नाम अपने आप आ गए। ये रिपीट हो रहा है, मैं इसको रेज कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे डाटा एंटर कर रहा हूँ, मैं मार्क्स एंटर कर रहा हूँ इनके सब्जेक्ट वन के। आ, को, कोई भी मार्क्स एंटर कर दिए मैंने। जब मैं नेक्स्ट सेल में जा रहा हूँ तो कीबोर्ड से टैब की प्रेस कर रहा हूँ। अब देखो मैंने ये लास्ट सब्जेक्ट के मार्क्स एंटर कर दिए हैं। अब मैं एंटर की प्रेस करने जा रहा हूँ। एंटर की से क्या होगा, जहाँ से मैंने एंट्री स्टार्ट की थी, ये नाम तो मैंने वैसे ही लिख लिए थे ड्रैग करके, मैंने एंट्री यहाँ से स्टार्ट किया। अब मैं जब एंटर की प्रेस करूँगा तो मेरा जो कर्सर है, ये जो सिलेक्शन है, ये यहाँ पे आ जाएगी। देखो एंटर की प्रेस की, ये यहाँ पे आ गई। अब मान लो मैं यहाँ पे पहले से एंटर करके फिर एंटर की इसके नीचे आ गया, एंटर की नीचे आ गया, फिर एंटर की प्रेस की नीचे आ गया, ऐसी बात, फिर एंटर की प्रेस की मैंने नीचे आ गया ये। अब मैं यहाँ से एंटर एंटर करने जा रहा हूँ मार्क्स। देखो मैंने यहाँ पे एंटर करके आ, कोई भी मार्क्स एंटर कर दिए मैंने। अब मैं टैब की प्रेस कर रहा हूँ। जब मैं टैब की प्रेस करूँगा राइट साइड पे जा रहा है। अब मैं दोबारा एंटर की प्रेस कर रहा हूँ तो एंटर की प्रेस करूँगा यहाँ यहाँ पे आ जाएगा कर्सर। यहाँ पे क्यों आएगा? क्योंकि मैंने जो एंट्री अब स्टार्ट की थी वो यहाँ से की थी। यहाँ के बाद मैं टैब प्रेस कर रहा था। अब मेरे जो सिलेक्शन है वो यहाँ आ जाएगी। देखो एंटर की प्रेस की थी, यहाँ आ गई। एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको, ज़रूरी नहीं आपने ये सारी चीज़ें मतलब लिख के ही टाइप करनी है। आप बिना लिखे सीधा डायरेक्ट भी अपने आप रैंडमली वैल्यू ले सकते हो। वो कैसे आएँगी? Is equal to लिखो आर ए एन डी, ये देखो नीचे रैंड बिटवीन आ गया ये वाला। इसको सिलेक्ट करने के लिए मैंने कीबोर्ड से डाउन की प्रेस कर दिया ऐसे। मैं वैसे यहाँ पे क्लिक भी कर सकता था। उसके बाद मैंने टैब की प्रेस कर दी कीबोर्ड से, ये अपने आप कंप्लीट हो गया फार्मूला। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ minimum value, bottom value one लिख दी मैंने, कॉमा टॉप वैल्यू, बड़ी से बड़ी वैल्यू मुझे कितनी चाहिए, हंड्रेड तक चाहिए, ब्रैकेट क्लोज। अब नॉर्मल एंटर नहीं प्रेस करना, देखो मैंने सेल भी यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट किए हुए हैं और अब मैं सिंपल एंटर नहीं प्रेस कर रहा हूँ, कंट्रोल की प्रेस करके रखी है और साथ में एंटर की प्रेस कर रहा हूँ, अपने आप देखो वैल्यूज आ गई।
मिनिमम वन और ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड, इनके बीच में से ये वैल्यू अपने आप आ गई। इसका ना एक नुकसान है, मतलब थोड़ा सा और कुछ करना पड़ेगा हमें। क्या नुकसान है कि ये ना वैल्यू अपने आप चेंज होती रहती हैं, क्योंकि इसमें ना ये फार्मूला लगा हुआ है अब रैंड बिटवीन वाला। मैं चाहता हूँ ये वैल्यू अपने आप चेंज ना हो, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप इसको सिलेक्ट ऐसे ही रहने दो, कॉपी करो, कॉपी के बाद इसको पेस्ट इसके ऊपर ही कर दो। और कौन सा पेस्ट करना है, पेस्ट वैल्यू, ये स्पेशल पेस्ट है, ओनली वैल्यू रह जाएंगी, जो फार्मूला है वो हट जाएगा। देखो मैंने पेस्ट, जब देखो यहाँ पे अभी फार्मूला शो कर रहा है ना, जब मैं पेस्ट कर दूंगा अब देखो कोई फार्मूला नहीं है, अब ये सिंपल वैल्यूज़ रहेगी। और ये जो डांसिंग बार है इसके ऊपर, इसको हटाने के लिए एस्केप की कीबोर्ड से लेफ्ट साइड के ऊपर, लेफ्ट साइड पे सबसे ऊपर एक ई एस सी नाम की एस्केप की होती है, उसको प्रेस कर दो, ये नॉर्मल हो गया। अब ये जो हमारा वैल्यूज़ हैं वो सारी एंटर हो गई हैं। अब हमने इनका सम करना है, टोटल करना है। तो टोटल कैसे करते हैं, बहुत सारे मेथड हैं, मैं दो तीन बताता हूँ आपको, बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा आपको। देखो इनको मैंने जिन जिन का मैंने सेल, जिन जिन का मैंने सम करना है उन सभी को मैंने ऐसे सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे मुझे टोटल चाहिए, ये ये ब्लैंक सेल भी मैंने साथ में सेलेक्ट कर लिया। मैं यहाँ पे ऑटो सम पे क्लिक कर दूंगा, इससे सम हो जाएगा। ये देखो ऑटो सम पे क्लिक किया, अपने आप सम हो गया। अब नीचे नीचे वालों का भी सम करना है, मैं यहाँ से पकड़ के भी ड्रैग कर सकता हूँ और यहाँ पे डबल क्लिक भी कर सकता हूँ। डबल क्लिक किया, इनका सभी का ये इसने सम कर दिया। सम करने के और भी मेथड हैं, और कौन से मेथड हैं, ये तो मैंने देखो यहाँ से ऑटो सम से किया है। मैं इसमें देखो कौन सा फार्मूला एंटर हो गया, अपने आप ये फार्मूला एंटर हो गया। इस फार्मूले में क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले इक्वल टू है, उसके बाद एस यू एम सम लिखा है, फिर ब्रैकेट स्टार्ट, और देखो ये किन का सम कर रहा है, ये बी टू से लेके एफ टू का कर रहा है। बी टू मीन्स ये वाला सेल, बी टू कॉलम का नेम और रो के नेम से इस सेल का नेम आ गया है। बी टू इसका एड्रेस है और उसके बाद कॉलन है, ये दो बिंदियाँ सी जो होती हैं ये शिफ्ट से डलती हैं और एंटर की के साथ वाले एक बटन छोड़ के होती हैं ये। शिफ्ट दबा के ये की प्रेस करोगे कॉलन डल जाएंगे। उसके बाद हमने लास्ट कॉलम का एड्रेस लिखा है यहाँ पे, ये ये एड्रेस है इसका है एफ टू, ये वाला कॉलम, ये वाला सेल का एड्रेस है ये। ये लिखने के बाद ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर की प्रेस कर दोगे तो ये टोटल अपने आप भी हो जाएगा। हमने वैसे यहाँ से किया है, मैं अब सेम इसका करके दिखाता हूँ आपको, इस वाले का। एस्केप की कर दूँ पहले, एंटर की प्रेस करके मैंने ये इससे बाहर आ गया मैं। अब देखो यहाँ पे मैं इन सभी का सम करने जा रहा हूँ, तो पहले सबसे पहले इक्वल टू लिखा, S U M sum bracket start. अब बी टू नहीं करना, अब बी थ्री करना है। बी थ्री से लेके ये शिफ्ट डाल के ये कॉलन लिख दिया मैंने। अब एफ थ्री ब्रैकेट क्लोज। अब अब क्या प्रेस करूँगा, एंटर। ये देखो मैंने एंटर की प्रेस की, हो गया इनका सम।
ये तो उनका सम होता है जो रेंज में होते हैं, जैसे ये एक साथ हैं। अगर हमने बीच बीच में से करना है, मान लो यहाँ पे कोई वैल्यू है, उसके बाद यहाँ पे कोई वैल्यू है, उसके बाद ये वैल्यू है, या फिर यहाँ पे कोई वैल्यू है, इन सभी का मैंने सम करना है। कहाँ पे करना है? मान लो यहाँ यहाँ पे करना है, मान लो सम इनका, इन सभी का करना है यहाँ पे। तो फॉर्मूला तो सेम ही है, is equal to S U M sum bracket start. But अब मैं ना रेंज नहीं दूंगा, मैं इनका एक एक करके सेल का एड्रेस दूंगा। जैसे इस सेल का एड्रेस क्या है, सी इलेवन, तो सी इलेवन लिख दिया मैंने, कॉमा, यहाँ पे देखो दिखा भी रहा है number one comma number two comma number three, ऐसे ऐसे ही देना है हमने भी। कॉमा लिखने के बाद अब इस सेल का एड्रेस क्या है, C thirteen, C thirteen comma, अब नेक्स्ट का क्या है, सी सिक्सटीन, देखो इसका आ गया, देखो अपने आप कलर भी शो हो रहे हैं उसके ऊपर। अब इस सेल का एड्रेस क्या है, एफ सिक्सटीन, एफ कॉमा, पहले कॉमा लगाएंगे हम, फिर एफ, एफ कितना है, सिक्सटीन, हम्म, अब ब्रैकेट क्लोज। अगर मैंने इनमें से भी किसी का एड्रेस देना होता तो यहाँ पे कॉमा डाल के वो, वो भी दे, दे सकता था। अब मैं एंटर की प्रेस करूंगा, ये देखो सभी का सम हो गया, ये सभी का सम हो गया। यहाँ पे एक और गलती करते हैं, एक गलत तरीके से भी हम सम करते हैं, उसका क्या नुकसान है वो भी मैं बताता हूँ। यहाँ पे मान लो मैं इन सभी का सम करना है मैंने, तो मैंने इक्वल टू लिख दिया S U M sum bracket start, ये 50 है, मैंने लिख दिया 50 कॉमा, उसके बाद 47 comma 7 comma 53 comma 26, सभी का मैंने नेम जो सभी की वैल्यू लिख के मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया। इन सभी की मैंने वैल्यूज लिख दी और ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अब एंटर की प्रेस कर दी। देखो इसने भी वैसे तो सही निकाला है सम, बट इसमें प्रॉब्लम क्या है कि ये जो बाकी मैंने फॉर्मूले लिखे हैं इनमें मैंने वैल्यू इनमें मैंने वैल्यूज़ नहीं दी, मैंने इनके एड्रेस दिए हैं, इन सेल के एड्रेस दिए हैं, बट इसमें मैंने क्या किया है, मैंने वैल्यूज़ दे दी हैं। जिसमें मैंने वैल्यूज़ दे दी हैं इसका नुकसान है। क्या नुकसान है, ये वाली वैल्यू चाहे मैं डिलीट भी कर दूं, ये देखो मैंने डिलीट कर दी, ये फिर भी सम कर रहा है। असल में ये इन वैल्यू का सम नहीं कर रहा था, ये जो यहाँ पे लिखी है उनका सम कर रहा था। जबकि मैं अगर यहाँ पे कुछ चेंज कर रहा हूँ, ये देखो मैंने डिलीट कर दिया, ये ज़ीरो हो गया। ये भी अगर मैं डिलीट करूँगा ज़ीरो हो जाएगा, ये देखो ज़ीरो हो गया। और यहाँ पे अगर मैं कुछ लिखूंगा, जैसे मैंने वन वन लिख दिया, वन लिखा, अपने आप वहाँ पे वन हो गया, फिर वन लिखा टू हो गया, फिर वन लिखा थ्री हो गया। अगर मैं यहाँ पे कुछ भी चेंज कर रहा हूँ, यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो उसी का सम कर रहा है, वो अपने आप चेंज हो रहा है जो रिजल्ट है उसका। तो कभी भी आपने डायरेक्ट ऐसे वैल्यूज़ नहीं देनी, हमेशा उसका एड्रेस देना है ताकि उस सेल में पड़ी हुई वैल्यू का सम हो। और कभी भी हम अगर चेंज करें वहाँ पे तो रिजल्ट भी साथ में अपने आप चेंज हो जाए, हमें बार बार फार्मूला चेंज ना करना पड़े। ये दो तीन मेथड सिखाए हैं मैंने। नेक्स्ट वीडियो में मैंने मैं परसेंटेज भी सिखाऊंगा और और मेथड बताऊंगा और क्या-क्या मेथड हैं सम करने के। Okay, thanks for watching.